हमारा मेन क्यारेक्टर बिजनेस की वज़े से जापान में जाता है और वहाँ पर एक बहुती ब्यूटीफुल लड़की उसे दीखी उसका उस लड़की के साथ अफेर हमेशा उसे बार-बार वही जाने के लिए मजबूर करता है क्या आगे आने वाले डेंजर से ओ बच रहा था वह हमेशा उसी लड़की के बारे में सोचता रहता है पर इन सब की शुरुवात कहा सी हुई थी इसके बारे में अब वह हमें बताएगा हरवे मिलिटरी में सर्व कर रहा था जब वो घर पर आया तो उसने एक बहुती ब्यूटीफुल सी लड़की को देखा जिसक और बहुता नाम ता बालडबहु बालडबो को हरंवे की फादर को एक सिलक का कपड़ा दिखाता है वो गहता है कि ऐसेल करने से में बहुत सारे पैसे मिलेंगे उसे इस टाउन में एक फैक्टरी बिल्ड करनी थी वो वो कहता है कि मुझे कोई भी प्रॉलम नहीं आना चाहिए हर्वे की फादर भी इस बात के लिए मान जाते है इस बार तो हर्वे को फिर से सर्व करने के लिए जाना पड़ा पर जब तक वो वापस आ तब तक बाल्डवाओ के बहुत सारे फैक्टरीज बन गए थे सिल्क इतना अच्छा बिक रहा था तो सारे लोग रीज बनने लग गए थे हर्वे जब वापस आता है तो हेलेन से उसने शादी करने के लिए पूछा हेलेन भी इसके लिए हा कहती है जब हर्वे को पता चला कि उसे फिर से वापस जाना पड़ेगा तो बात सुनकर वो बचे है मैं काम नहीं कर सकता बालडवाओ गयता है तुम्हारे फादर को मैं समझाओंगा वो हर्वे के फादर को समझा लेता है उसके बाद हम डार्वे और हेलेन की शादी देखते है हर्वे अब हमेशा के लिए बालडवाओ के लिए काम करने वाला था हेलेन को हर्वे का दूर जाना है अच्छा नहीं लगता पर आर्मे में सर्व करने से तो अच्छा था तो इस वज़े से उसे जाने देती है हरवे एजिप जाकर आया और वहाँ से ओ एक्स लेकर आता है वापस आने के बाद हेलेन और वो इंटिमेट होते है हेलेन ने का मुझे एक बेबी चाहिए ये दोनों इस बात से बहुत खुश थे है बालडवा उन्हें फिर से हरवे को बुलाया तो गहता है जो एक्स तुमने लाए हुए थे वो डेड मिले जो बीमारी यहाँ पर थी वही बीमारी इजिप तक भी पहुश गई थी मैंने सुनाए कि जापनिस लोगों के पास एक टेक्निक है उस वज़े से एक्स को कोई भी प्रॉल्लम नहीं आता वो अब चाहता था कि हरवे जापान में जाने के लि हेलन कहती कि मैं तुम्हारी प्रोग्रेस को रोकना नहीं चाहती अगर इसे सब का फाइदा होगा तुम्हें जाना चाहिए उसकी पर्मिशन लेकर फिर हारवे निकल पड़ता है वह रशिया से होकर स्लोली स्लोली अलग अलग प्लेसेज घूम कर जापान तक पहुच जाता है जापान में बाल्डोबाउ के एक आदमी से मिला सिल्क वाम बेचने वाले मर्चंट से बात करता है उन्होंने उसे एक्स दिखाए पर हारवे समझ गया कि एकस फेक है उन्हें रियल कोल्ड की जगा फेक गोल्ड देता है इसके बाद अगली दिन वह उसे एक दूसरे करते हारवे कहता है कि मैं एक मर्चंट हुँ गहता है ये तो तुम्हारा काम है पर तुम एक्चोल में को नहीं हो और नेमें से कुछ बदा है और इसके बाद में जापान से बाहर निकलूंगा उसे के बाद मैं तुम्हें सारे पैसे दे दूंगा ये मेरा वादा है ये जब बात चल रही थी तो लड़की हरा के पास आकर सोगी इनकी ट्रांजेक्शन सक्सेस्फुल होने के बाद हर्वे फिर से वापस आजाता है एक्स बहुत ही अच्छे थे और बाल्डबाव इससे बहुत ही खुश हो की अपनी नई लाइब स्टार्ट करने के लिए दोनों रेडी थे अब बहुत दिन हो चुके थे पर हेलन प्रेगनाट हो नहीं रही थी हेलन की एक फ्रेंड को बेटा हुआ था और अब वो बड़ा भी होने लग गया था ये गर हेलन के लिए बहुत ही बड़ा था तो हेलन टाइम गुजर जाता है और एक दिन बालडबाव फिर से हर्वे से मिलने के लिए उसे गहता है अब इस बार का डिसीजन ज़रा टफ होका जापान में हालत खराब हो चुकी है और वहाँ पर जाना सेफ नहीं होगा पर ए डिसीजन तुम्हे लेना है हर्वे जाने के लिए म बहुत कोशिश करता है एक चोटी से लड़के से उसने हल भी ली थी हरा के आने के बाद इनकी डील होती है रात में हर्वे जब नहा रहा था तो लड़की पीछे से उसके पास आगे वो अपने हाथों से उसे नहला देती है एक चिट्टी उसके हाथ में देकर वहाँ से और चलीगी रात में हर्वे से मिलने के लिए एक आदमी आता है जो एक डच मर्चंट था वो जाप नहीं समझ सकता था तो हर्वे को गाइड करेगा उसने कहा कि तुम हरा को इतने अच्छे पैसे दे रहे हो इसी वज़े से तुमारी खातिरदारी कर रहा है यह सब कुछ लोगों की मीटिंग चल रही थी जापान पर हमला होने वाला था तो इसी के बारे में वो बात कर रहे थे डच मर्चंट ने हर्वे से कहा जल्दी से तुमारी ट्रेट कंप्लीट करकर यहां से चले जाओ वरना हालात बहुत खराब हो जाएंगे डिनर के वक्त भी वो कि उस दूसरी लड़की को लेकर आई थी उन दोनों का हाथ एक दूसरे के हाथों में दे देती है और बाहरी रुकिए वो लड़की हर्वे के साथ इंटिमेट होने लग गे यह सब रियालाइज करकर बाहर वो बहुत रोती है उस रात के बाद हर्वे ने सुबा उसे हर्वे को मिला इसके बाद वो जल्दी से यहां से चला जाता है जापान में जो भी हुआ इसके बाद हर्वे पूरी दरीए से तूट चुका था वो सब कुछ चीजे हेलन को बताना चाहता था पर कभी भी बोल नहीं पाता यह प्रेगनंट हो नहीं रहे थे तो हेलन इस मता चला कि वर्म से सिल्क भी बन सकता है हेलन समझ गई थी कि हर्वे अब उसी लड़की से प्यार करता है उस लड़की ने हर्वे को जो नोट दिया था यह पढ़ना चाहता था तो इससे लेकर वो बालडवाओ के पास आया उसने कहा कि तुम किसी ना किसी को तो जानती हों लड़की भी हर्वे से बहुत प्यार करती थी ब्लांज उसे कहती कि तुम्हें उस लड़की के बारे में भूल जाना चाहिए तो मैं पता है कि वो नहीं मरेगी हर्वे इन सब बातों को सुनने वाला नहीं था वो फिर से बालडवाओ के पास गया और कहता है कि मैं फिर से जापान जाना ही चाहता हो अगर तुम्हें नहीं तो किसी और को मैं एक सेल कर दूँगा प्लीज मेरी हेल्प करो इस बार जापान में वार बहुत जादा बढ़ चुकी थी वह आप जाना खुद खुशी के बरावर था हर्वे के फादर माननी रहे थे पर फिर से एक बार सब Robinson के पास आए उसे पुछती है क्या हरवे को हम रोक सकते है आग कुछ ना कुछ तो वह हो गाई बार पर ने का कि तुम मेरे साथ चलो दूर से फिर उस लड़के ने जहाँ पर हरा ट्रैवल कर रहा था इसकी लोकीशन उसे बता दी हरवे उस लड़के को पैसे देता है और as a gift एक दूरिबिन भी उसने उसे दे दी पर इसी दूरिबिन में उस लड़के ने हरवे को जो मैसेज भेजा था यह मैसेज भी था नेकसिन में हरवे हरा से मिलता है हरे ने कहा कि यहाँ पर वार चल रही है हम दुमें कुछ भी हेल्प नहीं कर सकते है जल्दी से यहाँ से चले जाओ रात बर हरवे यही पर उगा सुबा हुई तो उसने देखा जिस छोड़े लड़के ने उसे हेल्प की थी उसे टांग दिया किया था हरा को उस लड़के के पास वो चठी मिल गई थी उसे भी पता चल गया था कि उसकी गल्ट्रेंड हरवे से प्यार कर दिया इसी वज़े से उसने उस लड़के को मार डाला यहाँ से जाने के लिए हरवे को लास वार्निंग देता है हरवे को उसे एग्स नहीं मिले थे तो किसी और जगा से उसने एग्स लिये और जल्दी से फिर से अपनी कंट्री में आ गया पर तब तक समर स्टार्ट हो गया था एग्स हैच हो गय थे और सब वॉम्स मर चुकी थी हरवे आज कल पूरी तरीके से डिप्रेस्ट हो गया था एग्स ना मिलने की वज़े से उनकी मिल्स भी बन होने लग गयी थी एक दिन बाल्डवाव आकर हर्वे से बात करता है कहता है कि तुम्हारे साथ जापान में जो भी हुआ इसके बारे में तुम्हें किसी ना किसी से तो बात करनी चाहिए हर्वे ने कहा कि यह जरूरी नहीं है मैंने एक्ज निला है और इस वज़े से अब हमारे पास पैसे भी नहीं है विंटर में हम स्टार करेंगे हमें कुछ ना कुछ तो करना चाहिए बाल्डवाव के पास कुछ भी आइडा नहीं था तो हर्वे कहता है इस गार्डन में हम प्लांटिंग करेंगे इससे हमारे पास फूड़ोगा और सब लोगों को काम मिलेगा इनका विंटर बहुत अच्छे से गुजर गया एक दिन हर्वे को जापान से एक चिट्थी आती है ये चिट्थी लेकर वो फिर से बलांच के पास पहुचा बलांच उससे कहती है मैंने तुमसे कहा था फिर जो उस लड़की के बारे में सोच ना मत ये लास्ट टाइम मैं तुमारे ले ट्रांसलेट कर कर दूँगी इस चिट्थी में लिखा था कि वो लड़की और हारवे अगर एक दूसरी के साथ इंटिमेट होते है इस वज़े से उइंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते थे हारवे फिर से कभी भी उस लड़की से मिलने के लिए नहीं गया साल बित्ते गये पर हेलन प्रेगनन नहीं हुई उसे छोटे बच्चे बहुत पसंद थे अपने फ्रेंड के बेटे को ही अपना बेटा उमान दिया अपनी रियालिटी को उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था हारवे को लगता है कि अब सब कुछ ठीक हो चुका है और उनकी खुशी जादा टाइम तक नहीं चली एक दिन हेलेन अचानक से चक कर आकर नीचे गिर जाती है उन्होंने बहुत सारे डॉक्टर्स को दिखाया और उसकी बीमारी बढ़ती जा रही थी एक दिन हेलेन अपने फ्रेंड की बेटे से बात करती है कहती है मेरी जाने के बाद हारवे बहुत ही अकेला हो जाएगा उसका तुम खैल रख हैलन हारवे से कहती है जब तुमने फर्स टाइम मुझे लैंड दिखाए थी तो कहा था कि हम दोनों यही पर ओल्ड होंगे अब यह पॉसिबल नहीं हो पाएगा इस बात से वह बहुत रोते हैं हैलन की फिर टेथ हो गई थी बाड़े बाव हमेशा एक की हाथ से गेम खेलता था एक स्पेसिविक शॉट था जो लेना चाता था फाइनली वह लेने में उस सक्सीर हो गया उसने डिसाइड किया था कि जि उसे ढूंडा फाइनली उसे मिल के उसे बुछता है क्या वो लेटर तुमने लिखा था ब्लांश कहती को लेटर मैंने नहीं तो हेलन ने लिखा था जब वो सब कुछ चीजे मुझे बता रही थी तो उसके आखों में आसू थै उसका आवाज में कभी भूल नहीं सकती लड़का हमेशा हर्वे से बात करता है उसे अकेला महसूस होने नहीं देता ये जो सारी स्टोडी तिम्हरेन ने उसे बताइए लिखा था उसको सब ये मुवी हमें बता कर जाती है कि गलट डिसीजन की वज़े से रिक्रेट कैसे होते हैं। अगर आपको एक्स्पिनेशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा। ये बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मन पूलिएगा। हम विर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्यार रखिये।